तो फ्रेंड्स आप सभी का ना एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन को अपडेट कैसे कीजिएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन है ना और आप उस फ़ोन को अपडेट करना चाहते हैं तो फिर आज के ना इस वीडियो को आपको बारीकी से और लास्ट तक देखना चाहिए। दोस्तों हम लोग अपने फ़ोन को अपडेट क्यों करते हैं? जब हम लोगों का फ़ोन अटक अटक के चलने लगता है ना, तब जाके हम लोग अपने फ़ोन को अपडेट करते हैं। होता क्या है दोस्तों कि हमारा फ़ोन जब चार्ज पे लगता है तो काफ़ी ज़्यादा हीट होता है। जब भी हम कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो वहाँ पे फ़ोन अटक जाता है। यहाँ पे दोस्तों हमारा फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंग करने लगता है। साथ ही दोस्तों अपडेट इसलिए भी करते हैं क्योंकि दोस्तों जो सिक्योरिटी होता है ना फ़ोन का, वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल का आया हुआ रहता है, जिससे हमारा फ़ोन हैक नहीं होता है, ठीक है। तो बहुत सारा प्रॉब्लम को यहाँ पे दूर करता है जब हम लोग अपने फ़ोन को अपडेट करते हैं, तो इसीलिए हम लोग अपने फ़ोन को अपडेट करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे ना हम अपने फ़ोन को फुल अपडेट कैसे करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना होगा फ़ोन को अपडेट करने के लिए, ठीक है। जब फ़ोन के सेटिंग को ओपन कीजिएगा ना तो ऊपर में आपको सर्च बार यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप सर्च भी कर सकते हैं या दोस्तों यहाँ पे ना आप खोज भी सकते हैं। तो अगर सैमसंग कंपनी का फ़ोन होगा ना तो नीचे में software update मिल जाएगा, और किसी और कंपनी का फ़ोन होगा तो आपको यहाँ पे सर्च बार में जाना है और यहाँ पे लिखना है सॉफ्टवेयर, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से software update, यहाँ पे ये इतना ही लिखे हैं तो ये आ जाएगा। अब आपको इसे ओपन करना है, डायरेक्ट उस लिंक के या इस लिंक से यहीं पे आ जाइएगा, ठीक है, उस सेटिंग या इस सेटिंग से। अब यहाँ पे आने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, डाउनलोड एंड यहाँ पे इंस्टॉल है ना, जिस पे आपको क्लिक करना होगा। अब इस पे क्लिक कीजिएगा ना तो आपका फ़ोन खुद ब खुद बताएगा कि हमारे फ़ोन अपडेट होगा या नहीं होगा। अभी मेरा जो फ़ोन है ना वो अपडेट हो चुका है, तो ये फ़ोन अब अपडेट नहीं होगा, देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा रहेगा डाउनलोड अपडेट। अब दोस्तों हम इस फ़ोन को साइड में रखते हैं, ठीक है। अब हम दोस्तों क्या करते हैं ना, इस फ़ोन को इसमें हम देखते हैं कि इसमें होता या नहीं होता। तो हम इस फ़ोन में क्या करेंगे, फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे। जैसे ही फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे ना तो सबसे पहले अगर फ़ोन में अपडेट रहेगा तो ऊपर में ही दोस्तों यहाँ पे पॉपअप में लिखा हुआ है ये software update is available, आप यहाँ से भी अपडेट कर सकते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पे नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सर्च कर सकते हैं software update, या दोस्तों आप यहाँ पे नीचे की ओर स्लाइड कीजिएगा ना तो यहाँ पे एक यहाँ पे रेड कलर में एन लिखा हुआ रहेगा और उसके आगे रहेगा software update. तो इसका मतलब समझ आएगा कि ये फ़ोन अपडेट मांग रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये सारा चीज़ यहाँ पे बता रहा है software update, जिस पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये सारा चीज़ बता रहा है कि आप अपने फ़ोन को अपडेट इसलिए कीजिए क्योंकि आपके फ़ोन में ना जो यहाँ पे बग फिक्स है वो स्टेबिलिटी होगा। यहाँ पे आपका फ़ोन का इन्हांसमेंट फ्यूचर आपको नया नया मिलेगा, बहुत सारा चीज़ इसमें मिलता है software update करने से। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर software update करना है तो आप नीचे की ओर सेलेक्ट कीजिएगा, आप एक बार देख लीजिएगा कि कितने एमबी के साइज का ये अपडेट आया हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक जीबी से ऊपर का अपडेट आया हुआ है और आपको फ़ोन में एक जीबी है तो कीजिए अपडेट। लेकिन उससे पहले अपडेट करने से पहले एक चीज़ और ध्यान में लिखिए देखिएगा, यहाँ पे जो यहाँ पे बैटरी परसेंटेज देख रहे हैं, ये जो बैटरी परसेंटेज है ना, ये कम से कम 20% से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तब जाके अपने फ़ोन को अपडेट कीजिएगा, तभी अपडेट भी होगा, वरना नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको अपडेट करने के लिए इंस्टॉल नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। इंस्टॉल नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे प्लीज़ वेट लिखा हुआ है, तो यहाँ पे देख सकते हैं प्लीज़ वेट लिखा हुआ है, तो ये software update हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रिपेयरिंग टू अपडेट, तो ये यहाँ पे क्या होगा, अपडेट होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, थोड़ा वीडियो को पॉज करते हैं और आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 100% हो गया और लिखा हुआ है रीस्टार्टिंग। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हो गया। अब ये फ़ोन क्या होगा, रीस्टार्ट होगा, ठीक है, ये रीस्टार्ट होगा। अब ये जो रीस्टार्ट होगा ना, इसके अंदर भी बहुत सारा प्रोसेसिंग होगा, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपका अपना फ़ोन यहाँ पे छोड़ के चले जाना है और 10 मिनट के बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन में लॉक दीजिएगा, आपका फ़ोन फुल अपडेट हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो से जुड़ा हुआ अभी भी आपका कोई मन में सवाल है तो आप हमें नीचे comment बॉक्स में बता सकते हो। वीडियो को लाइक करना न भूलिएगा।